हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो आज की हमारी इस हेल्पफुल वीडियो में आप लोगों का बहुत स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बहुत ही अच्छी चीज़ बताने वाला हूँ। जो भी भाई साउंड सर्विस का काम करते हैं तो इस चीज़ को देखना और समझना उनके लिए बहुत ही ज़रूरी है। देखिए, यहाँ पे एक हॉर्न लगा है, मात्र एक हॉर्न लगा है और यहाँ पे देख लीजिए बॉक्स लगा है छोटे से मंदिर में। तो यहाँ अब मैं आपको बताने की कोशिश ये कर रहा हूँ कि इसमें दो स्पीकर डले हैं और दोनों स्पीकर अंदर से पैरेलल कनेक्ट हैं। पैरेलल का मतलब होता है प्लस में प्लस और माइनस में माइनस। तो अब अंदर चल के हम आपको बताते हैं कि यहाँ पे सिर्फ एक ही स्पीकर यूज किया गया है। तो देख लीजिए, ये यहाँ पे एक 250 वाट के एम्पलीफायर में इसको रन कराया जा रहा है और जो साउंड क्वालिटी है वो अच्छी नहीं आ रही थी। इसमें प्रॉब्लम ये थी, तो मैं आपको प्रॉब्लम बताने वाला हूँ कि देख लीजिए यहाँ पे जो मास्टर है बिल्कुल कम ही खोला गया है और ऑक्स वन आपको दिखाई दे रहा होगा, ऑक्स वन फुल खुला हुआ है। तो ये सेटिंग आपको नहीं रखनी है, इस सेटिंग को आपको चेंज करना पड़ेगा। आप सेटिंग सही रखेंगे तो आपकी क्वालिटी अच्छी आएगी। देख लीजिए, तो यहाँ पे सिक्स रखेंगे हम ऑक्स वन को और फाइव सिक्स तक इसको खोल सकते हैं और आपको पर्याप्त आवाज़ मिल जाएगी, कमी नहीं रहेगी आवाज़ की यदि आप ऑक्स वन का यूज कर रहे हैं। तो इस तरह से इन वॉल्यूम को आप रखेंगे तब आपकी एम्पलीफायर बजता रहेगा, आवाज़ आएगी, लेकिन जो क्वालिटी आना चाहिए, जो आपको रिस्पॉन्स मिलना चाहिए, वो आपको नहीं मिलेगा। ये सभी एम्पलीफायर के साथ आपको इस सेटिंग रखनी है। वो जो बेस है, बेस भी इसमें ज़्यादा खुला हुआ था क्योंकि एक ही एम्पलीफायर पे हॉर्न चल रहा है, उसी पे एक बॉक्स चल रहा है, तो इससे आपका हॉर्न कटने का चांस है। फटी हुई आवाज़ हॉर्न से आ रही थी तो वो बेस को हम कम कर देंगे। बेस को जब एक ही एम्पलीफायर पे हम हॉर्न चलाते हैं और बॉक्स चलाते हैं तो हमको बेस रखना चाहिए बिल्कुल कम, यानी ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा बेस नहीं रखना है। ट्रेवल को फाइव सिक्स तक आप रख सकते हैं। और जो स्विच है हमारा बॉक्स वाला और हॉर्न वाला, तो इसको भी हम हॉर्न पे इस स्विच को रखेंगे। तो इस तरह से आपको आगे से ये सेटिंग रखनी है। तो इतनी चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब मैं इसके बैक पैनल की सेटिंग बताता हूँ कि बैक पैनल पे आपको कैसे सेटिंग रखनी है। जब आप एक बॉक्स चला रहे होते हैं जिसमें दो स्पीकर आठ आठ ओम के डले हैं, तो उसके लिए कॉमन और फोर ओम पे चलाना चाहिए। इस सेटिंग को चेंज कर दिया गया है क्योंकि यहाँ पे जो कनेक्शन भाई ने किए थे वहाँ पे एट ओम पे कनेक्शन किया था, एम्पलीफायर बहुत ही हीट हो रहा था, क्योंकि इंपीडेंस जब मैच नहीं करता है तो बहुत ही हीटिंग एम्पलीफायर में आती है और एम्पलीफायर एक दो साल में ही आपका हीट होकर ख़राब होने लगता है। तो देखिए, जब एट ओम पे लगा था तो यहाँ पे बहुत ही गर्म हो रहा था। मैंने यहाँ पे टच करके देखा तो यहाँ पे बहुत ही गर्म हो रहा था एम्पलीफायर। इतना ठंड का मौसम है तब भी एम्पलीफायर बहुत गर्म हो रहा था। यदि गर्मियों के सीजन में ऐसा चलाया जाता तो एम्पलीफायर बिल्कुल ख़राब हो जाता। तो इसको फोर ओम पे चलाया तो अब एम्पलीफायर को टच करके देखा है तो एम्पलीफायर बिल्कुल भी हीट नहीं हो रहा है और एम्पलीफायर आसानी से रन कर रहा है। इसमें दो दो सौ वाट के जो बॉक्स लगा है उसमें दो दो सौ वाट के दो स्पीकर लगे हैं, यानी चार सौ वाट का तो स्पीकर का ही लोड हो गया, पचास वाट का चालीस वाट का यूनिट लगा है, यानी चार सौ चालीस वाट इस पर लोड है।
तो एक ही यूनिट इसमें लगा है तो कॉमन और 100 वोल्ट पे यहाँ पे लगाया गया है। यदि आप पाँच छः यूनिट चलाते हैं तो कॉमन और 100 पे ही लगाना चाहिए और आसानी से कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। सत्तर वोल्ट का यूज हमें कब करना चाहिए? सत्तर वोल्ट का हम यूज जब करते हैं यदि मान लीजिए आपने दस बारह हॉर्न लगाए हैं, दस बारह हॉर्न इस ये लोड नहीं ले सकता है और आपने लगा दिए तो आप इसको कॉमन और सत्तर पे कर देंगे तो ये एम्पलीफायर से केवल आधा ही पावर लेगा, यानी एम्पलीफायर को हीट नहीं करेगा। आप इस पर बारह हॉर्न भी चलाएंगे तब भी एम्पलीफायर आपका हीट नहीं होगा, यानी चालीस चालीस वाट के बारह हॉर्न चला सकते हैं और एम्पलीफायर आपका बिल्कुल ठंडा रहेगा, लेकिन आवाज़ थोड़ी कम ज़रूर हो जाएगी, लेकिन आप आपका जो एम्पलीफायर है वो खतरे से बाहर रहेगा। और पाँच छः हॉर्न चलाते हैं तो आप कॉमन वो हंड्रेड पे ही चलाएंगे तो यहाँ पे कोई गर्म होने का कोई चांस ही नहीं है, तो ये ठीक रहता है। तो इस तरह से यदि आप इसकी सेटिंग करके चलाते हैं तो बहुत ही बेस्ट रहता है। यहाँ देखिए ऑक्स वन का यूज किया गया है। ऑक्स वन में आप जानते हैं थोड़ी क्वालिटी फैटिंग होती है, यानी क्वालिटी थोड़ी अच्छी नहीं आती है। और यदि आप हॉर्न साथ में लगा रहे हैं या स्पीकर भी लगे हुए हैं तो आप इसको निकाल के आप लाइन इन में लगा दीजिए। इसको आप लाइन इन में लगा देंगे तो इसकी क्वालिटी जो है आपकी बिल्कुल चेंज हो जाएगी, बहुत ही शानदार आपको आवाज़ लगने लगेगी। माने वहाँ से तो जो सेटिंग थी तो वो थी बेस्ट कर दी थी, लेकिन यदि आप लाइन इनका यूज करते हैं तब आपको थोड़ी क्वालिटी में आपको दस परसेंट पंद्रह परसेंट सुधार और मिल जाएगा। वैसे तो उसकी क्वालिटी जो थी नाइन्टी परसेंट नाइन्टी फाइव परसेंट अच्छी आ रही थी, और यहाँ पे कर देंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी अच्छी क्वालिटी आने लगेगी। अब क्या होगा कि थोड़ी हमारी आवाज़ कम हो जाएगी इससे, क्योंकि जब हम लाइन इन का यूज करते हैं तो आवाज़ कम हो जाती है। तो आवाज़ को थोड़ा आप यहाँ से भी इसको बढ़ा सकते हैं थोड़ा। ऑक्स सॉरी ऑक्स को तो आपको मतलब ही नहीं है, अब ऑक्स का तो काम ख़त्म हो गया। अब यहाँ से आप मास्टर को बढ़ा देंगे, मास्टर को हल्का सा बढ़ा देंगे, वो आप मास्टर को फाइव सिक्स सेवन तक भी रख देंगे, एट तक भी रख देंगे, तब भी तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आठ तक वॉल्यूम करके चला सकते हैं। देखिए इसमें जो स्पीकर वगैरह लगा है, एक हॉर्न लगा है, तो ना तो आपका ये ख़राब होगा, ना फटी हुई आवाज़ आएगी, और बहुत ही शानदार क्वालिटी इसमें आपको मिलेगी और कहीं भी आपका कोई नुकसान नहीं होगा। वो जो आपका एम्पलीफायर दस पंद्रह साल ahuja का है वो चलना चाहिए, वो चलेगा। और उल्टे सीधे कनेक्शन करके आप चलाओगे तो एम्पलीफायर एक दो साल में ही ख़त्म हो जाएगा और उसकी लाइफ ख़त्म हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।